नमस्कार दोस्तों, Tech Scan के एक बिल्कुल नया फ्रेश और एक्साइटिंग एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, रिलायंस जियो और Airtel ये दो कंपनी की तरफ से अपने 5G services को भारत के अंदर लॉन्च कर दिया गया है। रिलायंस जियो की तरफ से आज के डेट के अंदर टोटल पाँच शहर के अंदर 5G mobile service और एक शहर के अंदर 5G wifi service को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। दोस्तों, रिलायंस जियो के बाद Airtel कंपनी फर्स्ट October से ये आठ सिटीज़ के अंदर अपने 5G services को लॉन्च कर रहा है। और जियो और Airtel के 5G के अंदर मेन जो डिफरेंसेस है, जियो जो 5G यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है वो एस ए मतलब स्टैंड अलोन आर्किटेक्चर 5G यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा है, जहाँ पर Airtel एन एस ए मतलब non stand alone architecture 5G provide कर रहा है। और दोनों कंपनी की तरफ से बताया गया कि आपके जो एग्जिस्टिंग 4G SIM card है उसे अपग्रेड करवाने की ज़रूरत नहीं है, उसी सिम कार्ड के ऊपर आप 5G use कर सकते हैं, क्योंकि आज के डेट के अंदर काफ़ी सारे स्कैम चल रहे हैं भाई। इस स्कैम के झांसे के अंदर आप बिल्कुल भी मत आओ, आपके सिम कार्ड अपग्रेड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके नॉर्मल सिम कार्ड के ऊपर ही 5G चल जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अभी बात कर लेते हैं कि Airtel के ग्राहक जो है वो किस तरीके का एक्सपीरियंस यहाँ पर पा रहे हैं अपने 5G के साथ। उसी के साथ साथ क्या Airtel 5G absolutely free है, जिस तरीके से जियो के अंदर जो 5G service है, फॉर एग्जांपल आप एक जियो के ग्राहक है, आपके एरिया के अंदर 5G आ चुका है, जियो की तरफ से इन्विटेशन भी आपको मिल चुका है, तो आप अनलिमिटेड 5G service यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। क्या Airtel की तरफ से भी आपको अनलिमिटेड 5G provide कर रहे हैं? पूरा जो आंसर है इस वीडियो के अंदर मैं करने वाला हूँ, तो अगर आपको इसके बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, बहुत सारे जानकारी मैं इस वीडियो के अंदर आपको देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर मैं आठ शहर की बात करता हूं जहां पर Airtel कंपनी अपने 5G services को लॉन्च किया है, वो है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बेंगलुरु, हैदराबाद, सिलीगुड़ी, नागपुर और वाराणसी। ये जो आठ सिटी है यहाँ पर Airtel अपने 5G services को लॉन्च किया है। आज जो वीडियो मैं बना रहा हूँ वो सत्ताईस October है, सत्ताईस October 2022 है और आज के डेट के अंदर सिर्फ आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन के ऊपर Airtel 5G को एक्सेस कर सकते हैं। अभी के टाइम के अंदर आईफोन के ऊपर Airtel 5G का सपोर्ट नहीं आया है और एप्पल की तरफ से कॉन्फर्म भी किया गया कि नवंबर या दिसंबर के अंदर एक सॉफ्टवेयर अपडेट आएंगे जिसके बाद Airtel 5G support होंगे। लेकिन आज के डेट के अंदर अगर आपके पास एक एंड्रॉयड 5G smartphone है तो आप Airtel 5G का एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो इसका प्रोसीड्योर जो है आपको सिंपली प्ले स्टोर से जाकर Airtel thanks application को डाउनलोड करना होगा और वहाँ पर 5G compatibility के एक, एक ऑप्शंस आएंगे। वहाँ पर जब भी आप टैप करेंगे आपके स्मार्टफोन Airtel 5G को सपोर्ट करते हैं या नहीं करते उसका पूरा डिटेल्स जो है आपके सामने निकल के आ जाएंगे। अभी बात कर लेते हैं Airtel 5G service क्या एब्सोल्युटली फ्री है। देखिए, 5G use करने के लिए आपको कोई भी पैसे नहीं देना पड़ रहा है, लेकिन Airtel के 5G service free नहीं है। आप अगर Airtel के सिम कार्ड को यूज़ कर रहे हैं तो Airtel की तरफ से कोई इनविटेशन के अंदर आपको नहीं जाना है। अगर Airtel के नॉर्मल सिम कार्ड आप यूज़ कर रहे हैं और आपके मोबाइल फ़ोन 5G enabled है और आप मतलब 5G enabled area के अंदर रहते हैं तो आप Airtel के 5G को यूज़ कर सकते हैं, कोई इन्विटेशन बेसिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक टर्म्स एंड कंडीशन है। फॉर एग्जाम्पल आप 4G use कर रहे थे इस इतने दिनों तक और 4G plans for example आपके पास दो जी बी पर डे वाले कोई प्लान है, मतलब डेली आपको दो जी बी यूज़ करने के लिए मिलेंगे।
अभी 5G के ऊपर आप शिफ्ट तो कर गए, 5G use तो आप कर रहे हैं, लेकिन 5G के अंदर भी आपको डेली दो जी बी करके ही डेटा यहाँ पर मिलेंगे। मतलब जियो की तरह आपको अनलिमिटेड फ्री 5G प्रोवाइड नहीं किया जा रहा है airtel के अंदर। Airtel के अंदर जो 4G प्लान्स आपके था वही प्लान्स आप 5G के ऊपर यूज़ करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वॉइस कॉल आप करिए कीजिए, एस एम एस सेंड कीजिए और बाकी हर एक कुछ चीज़ कीजिए, लेकिन नेटवर्क जो है वो 5G के ऊपर यूज़ किया जाएगा। अभी बात कर लेते हैं कि वॉइस कॉल क्वालिटी के अंदर क्या कुछ चेंजेस है। देखिए अभी 5G बिल्कुल इनिशियल स्टेज के अंदर है, वॉइस कॉल क्वालिटी के अंदर किसी भी टाइप ऑफ चेंजेस नहीं है। 4G के ऊपर जो वॉइस कॉल आप कर रहे थे 5G के ऊपर भी आप similar type of voice call यहाँ पर कर सकते हैं। उसी के साथ साथ Airtel की तरफ से Airtel 5G और Airtel 5G plus को लॉन्च किया गया। अभी इसका डिफरेंस Airtel की तरफ से ठीक तरीके से क्लैरिफाई नहीं किया गया है, लेकिन आने वाले टाइम के अंदर डेफिनेटली दोनों के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस यहाँ पर आएंगे। अभी देखिए ट्विटर के ऊपर जो Airtel 5G यूजर्स है वो काफ़ी अच्छे तरीके से ट्वीट यहाँ पर किया है कि उनको कितना मैक्सिमम कितना मिनिमम स्पीड मिल रहा है। तो मेनली दो ट्विटर यूजर्स के ट्वीट जो है वो हमारे पास निकल के आ रहा था, जो मैं जो भी Airtel 5G को एक्सपीरियंस कर रहे हैं। मैक्सिमम 732 एमबीपीएस का स्पीड रियल लाइफ पर उन्हें मिल रहा है। मतलब इससे पहले Airtel जहां पर भी जिस तरीके का इवेंट यहाँ पर रखा है वहाँ पर एक जी बी पी एस तक के स्पीड पहुँच रहा था, लेकिन रियल लाइफ यूज केसेस के अंदर 732 एमबीपीएस का स्पीड एक ग्राहकों को यहाँ पर मिला है और एक को मिला है 465 एमबीपीएस मैक्सिमम। मतलब अभी के टाइम के अंदर जो 4G सर्विस आप यूज़ कर रहे हैं, 4G स्पीड आपको मिल रहा है, उससे 10 से 15 गुना ज़्यादा स्पीड आपको Airtel 5G के ऊपर प्रोवाइड कर पा रहा है 5G NSA के ऊपर। आने वाले टाइम के अंदर 5G SA लॉन्च करेंगे Airtel, तो वहाँ पर आपको Gbps लेवल के स्पीड देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन अभी के टाइम के अंदर 732 Mbps या 465 Mbps के आसपास यहाँ पर स्पीड आपको मिल रहा है, लेकिन वही क्राइटेरिया आपके एग्जिस्टिंग प्लान जो है, जो 4G प्लान से, वही 5G के ऊपर यहाँ पर कन्वर्ट हो रहा है। और एक चीज़ मैं फिर से बताना चाहूँगा, Airtel 5G और 5G प्लस दोनों सर्विस अगर आप आईफोन यूजर्स है तो अभी के टाइम के अंदर आप यूज़ नहीं कर सकते, अगर आप एक एंड्रॉयड यूजर्स है तो ही आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप ये पूछेंगे कि भाई आने वाले टाइम के अंदर क्या Airtel कंपनी अपने सिटीज़ का अमाउंट यहाँ पर बढ़ाएंगे। देखिए दिसंबर महीने के अंदर हो सकता है कि Airtel और कुछ सिटीज़ के अंदर अपने सर्विसेज को पहुंचाए, लेकिन नेक्स्ट ईयर तक मैक्सिमम सिटीज़ के अंदर, मार्च तक मैक्सिमम सिटीज़ के अंदर 5G आ जाएंगे और दिसंबर तक पूरे जगह, पूरे भारत जो है वो 5G से कवर हो जाएंगे। और हमें 5G प्लान्स जो है, जो 5G के लिए स्पेसिफिक टैरिफ्स जो है, हमें तब देखने के लिए मिलेंगे। और अभी के टाइम के अंदर जो 5G आप यूज़ करेंगे, जो भी आपके 4G प्लान है उसी प्लान्स को आप 5G के ऊपर यूज़ कर पाएंगे। अभी बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत आ रही है कि उनके पास 5G हैंडसेट है, 5G स्मार्टफोन, लेकिन वो 5G यूज़ नहीं कर पा रहे। तो मेनली एक काम आप कर सकते हैं, मेनली आपके नेटवर्क सेटिंग्स पर जाकर वहाँ पर 5G आप सिलेक्ट कर लीजिए, मतलब वहाँ पर 5G का ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए, फिर 5G आ जाएंगे। या आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर अगर कोई लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट आते हैं तो अपडेट आप कर लीजिए, उसके बाद आप 5G यूज़ कर पाएंगे। अगर आप 5G डिवाइस यहाँ पर यूज़ करें, 5G एंड्रॉइड डिवाइस यहाँ पर आप यूज़ कर रहे हैं। तो जो भी कन्फ्यूजन था आपके मन में, जो भी आ, मतलब प्रॉब्लम्स था Airtel 5G से रिलेटेड, मैंने आशा करते हैं कि क्लियर कर दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके पास में लाइक उनको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिए।